Friends, today we are going to study an amazing maths fact. ध्यान से देखिएगा, मान लीजिए हमारे पास थ्री डिजिट नंबर है विद रिपीटेड डिजिट्स। कौन कौन से होते हैं ऐसे? वन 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 या फिर two two two, three three three, ऐसा कोई भी हमारे पास थ्री डिजिट नंबर हो, नाइन ऐसे डिजिट्स हैं, one one one, two two two, three three three, four four four, five six seven eight, nine तक हो सकते हैं, राइट। तो एक काम करिए, अब देखते हैं, जैसे ये ट्रिपल वन है ना, और इन तीनों डिजिट्स को ऐड कर दीजिए, इन तीनों को ऐड करके क्या बनेगा? थ्री, राइट। तो यानी कि आज हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, अगर किसी थ्री डिजिट नंबर जिसमें डिजिट्स रिपीट कर रहे हों उस नंबर को, यानी कि जैसे यहाँ पर हंड्रेड एंड इलेवन को अगर डिवाइड कर दें किससे, डिजिट्स की एडिशन से, यानी कि थ्री से, तो इसका आंसर क्या आएगा? थर्टी सेवन। आप डिवाइड करके चेक कर सकते हैं। अब इसमें खास क्या है, अब ये सुनिए। यहाँ पर तो क्या था, वन वन वन, तीनों को ऐड किया थ्री, और अगर इस ट्रिपल वन यानी कि हंड्रेड एंड इलेवन को थ्री से डिवाइड करें तो क्वोशेंट कितना आता है? थर्टी सेवन। लेकिन खास क्या है, जैसे यहाँ पर ट्रिपल टू है और आप इन्हीं को ऐड करेंगे two plus two plus two तो कितना बनेगा? सिक्स बनेगा। यानी कि ट्रिपल टू को अगर सिक्स से डिवाइड करेंगे तो भी आंसर कितना आएगा? थर्टी सेवन आएगा। ट्रिपल थ्री यानी कि थ्री प्लस थ्री प्लस थ्री कितना बना? नाइन, यानी कि थ्री हंड्रेड थर्टी थ्री को अगर नाइन से डिवाइड करेंगे तो आंसर कितना आएगा? थर्टी सेवन। आप कैलकुलेटर लेके चेक कर सकते हैं बिल्कुल। और इसी तरह से मान लीजिए फोर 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 है तो यानी कि four plus four plus four कितना बना? चार चार आठ और चार बारह, यानी कि फोर हंड्रेड फोर्टी फोर को अगर ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तो आंसर कितना आएगा? थर्टी सेवन आएगा। इसी तरह से लास्ट में एक ले लेता हूँ, मान लीजिए ट्रिपल नाइन को हम उठाते हैं और nine plus nine plus nine यानी कि ट्वेंटी सेवन आता है, तो अगर इनको आपस में डिवाइड करेंगे यानी कि नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन को ट्वेंटी सेवन से डिवाइड करेंगे तो भी थर्टी सेवन आएगा। तो है ना कमाल की चीज़ कि अगर आपके पास triple digit three digit number है, डिजिट्स रिपीट कर रहे हैं और इस डिजिट को डिवाइड किससे करें, इन्हीं डिजिट्स की एडिशन से, तो हमारे पास आंसर कितना आएगा? सेम आंसर आएगा सभी में, थर्टी सेवन आएगा, राइट। तो अभी एक छोटा सा फैक्ट और देखते हैं। ये देखिए हंड्रेड एंड इलेवन डिवाइड बाय थ्री था, पहले नंबर पे। दूसरे नंबर पे क्या था, 222 डिवाइड बाय 6, ये 2 के टेबल पे कट सकता है, राइट। तो वैल्यू 111 बाई 3 आती है। तो ऑब्वियसली दोनों का आंसर क्या आना चाहिए, सेम आना चाहिए। ऐसे ही सैंपल चेकिंग हम इसकी कर लेते हैं लास्ट की, 999 डिवाइड बाय 27, 9 के टेबल पे ही कट जाएगा, नाइन थ्री ज़ार और 9 के टेबल में 111। तो देखिए सबकी वैल्यूज़ सेम ही आती हैं। तो जस्ट एक Maths Fact है कि अगर 3 डिजिट नंबर हो, डिजिट्स रिपीट हो रहे हों, उस नंबर को उसी के डिजिट्स की एडिशन के साथ अगर डिवाइड किया जाए तो we will get same answer, और बिल्कुल सेम आंसर आएगा क्योंकि हमने इस तरीके से भी चेक करके देख लिया है, डिवाइड आप करके देख सकते हैं। I hope you have like this amazing maths fact and please like and share our videos. Thank you so much.